Hello everyone, मेरा नाम टॉक्टर संचोडिया गरवाल है, मैं हूंपथिक फिजीशिन आज चल्डर्स दी है, तो आज हम बच्छों से रिलेकेट बात करने वाले हैं आज की हमारी धीम है, लिटल परस पॉल, लिटल वांस हूंपथिक रिमिडीज बच्चों के लिए कम्प्लिटली सेफ होती हैं और आप असानी सोने एडिनिस्टर कर सकते हो, ड्रॉप्स के पॉर्मर दे सकते हो और उनके साइडिल्स बहुत कम होते हैं हूंपथिक मेडिशन्स आप बच्चों को किसी भी स्टेज में दे सकते हैं अगर मदर ड्रस फेडिंग है, तो आप मदर के थ्रूबे बच्चे को हूंपथिक की दवाई दे सकते हैं अगर तुरत पैदा हुआ बच्चा है आप उसको भी होमोपती की दवाई इजी लिए दे सेते हैं, वो completely safe होती है होमोपती की दवाई बच्चों को ऐसे कोई side effect कॉज नहीं करती है जब बच्चा बड़ा होता है, growing stage में होता है तो उसकी body physical surroundings की contact में आकर अलग-अलग तरीके से react करती है तो बहुत सारे physical symptoms, mental symptoms उसकी body पे आने रहते हैं Physical symptoms जैसे की cold हो गया, cough हो गया, bed wetting हो गया, sleep disorders हो गया, anxiety disorders हो गया उसकी बहुत अलग-अलग तरीके से react करने रगती है इस सभी के लिए आप उनको home health की दवाई दे सकते हैं बगर बच्चे को cold और cough की problem होती है या कोई भी problem हो रही है, तो mother rush out करती हैं किसी भी doctor के पास फिर doctor ने a mixture of medicines उसे बना के देते हैं जिस उसे जल्दी से जल्दी relief मिल जाए पर यहां हम समझने में भूल कर देते हैं कि जो पच्चों का organ system होता है, वो immature होता है वो chemicals और ये सब चीजों से बहुत ऐसे हाप कर सकता है ये सब चीजे होने जो human address होते हैं, वो adaptive होते हैं, resilient होते हैं बड़ जो पच्चे होते हैं, बहुत fragile होते हैं हम उन्हें जादा से जादा natural और organic चीजों के उपर अपना चाहिए जिससे उनकी body को कोई हाम ना पहुचे हमोपेटिक system of medicine जो है ये body की बच्चों की immunity को naturally enhance करता है body की natural defense mechanism को stimulate करता है जिससे body खुद से खुद को ठीक करती है और बच्चे को कोई भी हाम नहीं होता और कोई side effect नहीं होता तो बच्चा easily इन सब चिजों से ठीक हो सकता है तो हुमोपेटिक medicines basically safe होती हैं बच्चों के लिए और easily हम उन्हें administer कर सकते हैं और last में, मिठी तो होती हैं तो they have a pleasant taste too Thank you so much and once again Happy Children's Day